हेलो गाइस, तो ये है मोबीलाइफ की selfie stick और ये इसके बारे में मैं ऑलरेडी अपने चैनल पे रिव्यू डाल चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है और आप इसके बारे में रिव्यूज़ चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा। लेकिन दोस्तों जो ये वीडियो है ये खास तौर पे है इसके रिमोट के बारे में। इसके रिमोट के बारे में बहुत क्वेश्चंस आ रहे हैं कि इसकी बैटरी कैसे चेंज करें। इसके अंदर एक छोटी सी बैटरी होती है। तो दोस्तों वैसे तो ये selfie stick है, इसे ऐसे करके आप selfie stick की तरह यूज़ कर सकते हैं, इसको एक्सटेंड भी हो जाती है ये। लेकिन मैं जनरली दोस्तों इसको जो यूज़ करता हूँ वो इसको इस फॉर्मेट में यूज़ करता हूँ और कोई भी मुझे रिकॉर्डिंग करनी होती है अगर किसी मोबाइल की अनबॉक्सिंग, तो वहाँ पे मैं इसको यूज़ करता हूँ कुछ इस फॉर्मेट में। दोबारा मैं इस वीडियो में भी इसी तरीके से यूज़ करने वाला हूँ, क्योंकि मैं आपको यहाँ पे शो करूँगा कि इसकी बैटरी आपको कैसे चेंज करनी है। तो इसकी रिमोट की बैटरी चेंज करने के लिए आपको इसको स्लाइड अप कर लेना है यहाँ से, इसको दबाते हुए ऊपर, और ये ऐसे करके स्लाइड होकर निकल जाता है। ओके फ्रेंड्स, तो ये आ गया हमारे पास रिमोट डिवाइस। अब आप देखेंगे इसमें कि एक आपको यहाँ पे एक नॉच सी दिख रही है। ये नॉच जो आपको दिख रही है, इस नॉच के सहारे आप देखेंगे तो पूरी एक लाइन जा रही है पतली सी। दैट मीन्स कि जो ये डिवाइस है ये दो पार्ट में आपस में बना हुआ है, एक ऊपर का पार्ट और एक नीचे का पार्ट। बस हमको यही खोलना है। वैसे काफ़ी विजिबल है इसके दोनों पार्ट्स, लेकिन चलिए कुछ लोगों के क्वेश्चंस आए हैं इसीलिए मैं आपको इसको ओपन करके दिखाता हूँ। ओके फ्रेंड्स, तो ये है selfie stick का रिमोट। इसको ओपन करने के लिए आपको कुछ ऐसा पतला सा कोई ऐसी क्लिप या फिर ऐसी कोई भी पतली सी कोई मेटल की चीज़ लेनी पड़ेगी जिससे आप यहाँ पे इजीली इसको पुश कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक हेयर क्लिप ली है। <clears throat> कोई भी आपके पास ऐसी कोई मेटल की पत्ती हो तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। इस लाइन जो आपको दिख रही है, दो पार्टीशन दिखाई दे रहा है, उससे आपको ऐसे करना है। देखिए मैंने इतना किया तो ये थोड़ा सा ये अपने आप खुल गया, ये चली गई इसके अंदर, और इसको थोड़ा सा ऐसे करके सेपरेट करना है यहाँ से यूँ करके, ठीक है। देखिए आपने इतना इतना किया तो ये ईजिली खुल चुका है। ये सिंपल सा प्रोसेस है। आ, कुछ लोगों को प्रॉब्लम थी इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और ऐसे करके देखिए दोनों पार्टीशंस अलग अलग हो जाते हैं। और यहाँ पे हमारे पास आ गया है ये अंदर का स्ट्रक्चर, आप देख सकते हैं। ये है बैटरी, बैटरी आसानी से निकल जाती है। नीचे है नेगेटिव, ऊपर है पॉजिटिव। बस अगर आपकी कभी भी बैटरी ख़राब हो जाती है तो आपको इसको रिप्लेस कर लेना है। मेरी अभी तक जब से मैं ये यूज़ कर रहा हूँ मुझे तकरीबन डेढ़ साल हो गया होगा शायद, तो तब से मुझे बैटरी चेंज करने की आवश्यकता नहीं पड़ी। और उसका रीज़न शायद ये भी हो सकता है कि मैं इसको एज अ selfie stick बहुत ही कम यूज़ करता हूँ। बस आपको नई बैटरी लेके ऐसे करके फिक्स कर लेनी है और बस फिर आपको इसको ऐसे अलाइन करना है। नीचे की तरफ से पहले अलाइन कर लें, क्योंकि नीचे की तरफ बैटरी है तो वहाँ पर थोड़ा ज़्यादा वेट है इसका, तो इस तरफ को हम नीचे की तरफ को पहले अलाइन कर लेते हैं। ये तो ऐसे उठ रही है ये बैटरी, आपको इसकी चिंता नहीं लेनी है। एक बार हल्का सा बैठा दें बस किसी तरीके से, और उसके बाद आपको यहाँ पे इसको ऐसे करके अलाइन कर देना है। ये देखिए नीचे की तरफ से अलाइन हो गया है, जैसे ही आप देख रहे हैं नीचे की तरफ से अलाइन हो गया है। अब यहाँ पे आपको इसको सिर्फ ऐसे प्रेस करना है एक बार, बस नीचे की तरफ से हो गया। अब धीरे धीरे करके ऊपर जाके जाएँ और ऊपर जाके इसको ऐसे करके ये दो तीन बार ऐसी कट की आवाज़ आएगी और आपका ये रिमोट वापस पैक हो गया है। और दबाते हैं इसको और देखते हैं कि सही तरह से परफॉर्म कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो आप देख सकते हैं कि ब्लू लाइट इसमें ऑन ऑफ हो रही है। दैट मीन्स कि हमारा जो बैटरी है हमने सही तरीके से रिप्लेस कर दी है। इस selfie stick का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप चाहते हैं इस selfie stick को लेना तो आप ले सकते हैं। काफ़ी अच्छी selfie stick है, मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ, मेरा पर्पस इससे सॉल्व हो रहा है, तो मुझे कोई कंप्लेंट्स नहीं है। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें और चैनल में अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि आपको इसी तरीके की यूज़फुल टेक्निकल इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।